हेलो दोस्तों, मैं हूं सुशीला। मेरे चैनल पे आपका तहे दिल से स्वागत है। तो फ्रेंड्स, मैंने आपके लिए कुछ ऐसे यूनिक से tips and tricks share किए हैं जिसे हम यूज़ करके अपने काम को आसान कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर की वीडियो शुरू करते हैं। और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए, यहाँ पे मेरी पहली टिप्स होगी भरे हुए डब्बे को लेके। और इस तरह का कोई भी अगर किचन में भरा हुआ डब्बा होता है, जैसे दालें भर के रखते हैं, मसाले भर के रखते हैं उसमें, तो हमें क्या होता है कि इसमें वापस हमें निकालने के लिए कोई चम्मच की ज़रूरत होती है। तो हम क्या करते हैं, अगर स्टील वाली जो चम्मच होती है हम देखिए इसमें डाल के देखते हैं, तो डब्बा अगर छोटा हो और स्टील वाली जो चम्मच होती है वो बड़ी हो, तो हम इसको कैसे अरेंज करेंगे ताकि चम्मच भी आसानी से इसके अंदर जाए और क्या है हमें चम्मच से लेने में भी आसानी हो। तो देखिए, एक बहुत ही छोटी सी टिप्स है लेकिन बहुत ही यूज़फुल है। क्या करना है, ये जो आइसक्रीम वाली जो चम्मच होती है, मैं क्या करती हूँ, इस तरह की चम्मच को धो के रख लेती हूँ। कभी भी हमें इस तरह के जो मसाले वाले डब्बे होते हैं भरे हुए, उसका हम एसी वाली चम्मच से यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए, ये भी आप देख रहे हो बड़ी है, तो हमें क्या करना होगा, देखिए चम्मच ये जो है इसको हमें देखिए इस तरह से फोल्ड करना है। देखिए आप देख रहे हो डंडी को हमें इस तरह से मोड़ के और फिर हम देखिए इस डब्बे में आसानी से इसको डाल सकते हैं। चाहे डब्बा कितना भी छोटा क्यों ना हो, हम इस तरह से चम्मच को करके अगर डालेंगे तो हमें डालने में भी आसानी होगी। और देखिए आप देख सकते हो, और हम आसानी से देखिए इसको निकाल भी सकते हैं। तो है ना ये बहुत ही यूज़फुल तरीका। इस तरह से देखिए हम जो आइसक्रीम वाली जो चम्मच होती है हम इसका यूज़ कर सकते हैं। और अब देखिए मैं इसको बंद करके रख रही हूँ तो हमें बिल्कुल भी नहीं लगता है कि इसमें हमने चम्मच को डाला है। और अब हमें देखिए अगर इसको यूज़ करना हो तो हम कैसे यूज़ करेंगे, तो हमें क्या करना है, देखिए चम्मच को हम निकालेंगे बाहर और इस तरह से देखिए करने से ये सीधी भी हो जाएगी और आसानी से देखिए हम चीज़ ले सकते हैं। तो है ना ये बहुत ही यूज़फुल तरीका। अगर आपको टिप्स पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर कीजिएगा। तो चलिए अगले टिप को देख लेते हैं। और अगली टिप हमारी होगी, देखिए खाली पड़ी हुई जो बेकार बोतल होती है, हम क्या करते हैं उसको फेंक देते हैं खाली होने पर। तो देखिए मैं नहीं फेंकती हूँ, मैं इसका बहुत ही अच्छे से यूज़ करने वाली हूँ। और क्या करने वाली हूँ, तो देखिए आपको क्या करना है, ऊपर का जो ये पार्ट है इसको हमें कट कर लेना है। और कट करने के बाद देखिए मैंने इस तरह से ये इसको कट कर लिया है। और अब मैं देखिए इसको और कट कर लेती हूँ। देखिए इतना इस तरह से हमें इसको कट करना है। देखिए जिससे देख रहे हो सेम आपको ऐसे ही करना है। बहुत ही पसंद आएगा फ्रेंड्स आपको। बहुत सारे पैसे हम खर्च करते हैं इन चीज़ों को लाने के लिए। तो देखिएगा मैं क्या बनाने वाली हूँ, वीडियो को आप पूरा देखोगे तभी आपको पता चलेगा और बहुत ज़्यादा आपको पसंद भी आएगा। तो आप सोच भी नहीं सकते कि हम ये चीज़ बना सकते हैं जो खाली बोतल पड़ी होती है। तो देखिए हमने ये कुछ इस तरह का ये बना लिया है। और अब हम क्या करेंगे, जो इसका ढक्कन था उसको हम लगा देंगे फिर से इसके ऊपर।
और लगाने के बाद देखिए अब आप देख सकते हो ये क्या बन के तैयार हुआ है। तो क्या होता है कि बच्चे बैडमिंटन खेलते हैं, तो जब वो खेलते हैं तो उन्हें कॉक की ज़रूरत होती है, तो कोई उसे कॉक बोलते हैं, चिड़ी बोलते हैं। तो आप लोग क्या बोलते हो मुझे कमेंट करके बताइएगा, और आप कौन से शहर से हो वो भी मुझे कमेंट करिएगा। तो देखिए अब आप देख सकते हो कितना ये अच्छा बनके तैयार है और इससे अच्छे से भी खेल सकते हैं बच्चे। तो फ्रेंड्स आप एक बार ज़रूर अपने बच्चों को ये बना के दिएगा, आप बार बार बच्चे बोलेंगे कि हमें ये बना के दो, तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है और बहुत सारे आपके पैसे भी बचने वाले हैं। तो है ना ये बहुत ही यूज़फुल तरीका। अगर आपको यूज़फुल लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक करिएगा। और अगली टिप हमारी होगी देखिए चाय पत्ती को लेके। तो देखिए सुबह का जो दिन होता है वो चाय पत्ती से ही हमारा दिन उगता है। हम जब कड़क वाली जो चाय पी ले तो हमारा पूरा दिन अच्छे से निकलता है, हमारे अंदर इतनी एनर्जी आ जाती है। और अगर हम सुबह चाय ना पिए तो हमारा पूरा दिन आलसी से रहता है। तो फ्रेंड्स अगर हम इस चाय पत्ती को इतना अच्छा एनर्जी वाला समझते हैं तो अगर इस चाय पत्ती में कुछ ऐसे केमिकल अगर मिले हो और वो हमारे सेहत के लिए अगर नुकसान हो तो हम कितनी बीमारियों के शिकार हो जाते हैं, हमें पता ही नहीं होता है। तो हमें चाय को पहचानने के लिए देखिए क्या करना होगा कि हाथ में देखिए हमें थोड़ा सा चाय पत्ती ले लेना है हमें क्या करना है, इस तरह से मसलना है।
और देखिए।
मसलने से हमें ये होगा कि अगर इसमें मिलावट है तो इसका जो कलर होगा डुप्लीकेट वो निकलने लगेगा और हाथ में देखिए काला हो जाएगा। तो आप देख सकते हो बिल्कुल भी काल कलर नहीं निकला है, कोई भी केमिकल नहीं है इसमें। तो इस तरह से देखिए हम चाय पत्ती की पहचान कर सकते हैं। और अगर आपको इसमें समझ में आ गया तो ठीक है, लेकिन एक और भी मैं तरीका देखिए आपको बताने वाली हूँ। आपको क्या करना है, ग्लास में ले लेना है थोड़ा सा पानी। पानी में देखिए इतना सा आपको चाय पत्ती डाल देना है और फिर हमें चम्मच से इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो फ्रेंड्स अगर हम चाय को गर्म करते हैं, अच्छे से उबाल करते हैं तो उसमें कलर निकलता है, और अगर आप ठंडे पानी में चाय पत्ती को डालोगे तो उसमें बिल्कुल भी कलर नहीं छूटेगा। देखिए तो इसका मतलब है कि हमारी चाय में देखिए कोई भी केमिकल नहीं है, ना ही इसमें कोई डुप्लीकेट कलर मिला हुआ है। तो इस तरह से देखिए हम चाय को पहचान कर सकते हैं। तो अगर आपको टिप्स यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों और परिवार के साथ ज़रूर से शेयर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें क्योंकि ये सभी के लिए बहुत ही यूज़फुल है। और अगली टिप हमारी होगी देखिए इस तरह के पैकेट को लेके। तो मैंने देखिए ये सिरप का पैकेट लिया है और इसकी जगह कोई सा भी पैकेट हो सकता है, जैसे नमक का कोई सा भी। तो देखिए जब भी हम फाड़ते हैं और ये इस तरह से गिर जाता है तो ये जो भी होगा वो गिर जाएगा और काम भी हमारा बढ़ जाएगा। तो हम क्या करते हैं, इसको कोई कंटेनर में डालते हैं और अगर हमारे पास कंटेनर भी ना हो तो हम क्या करेंगे, देखिए हमारे पास इस तरह के जो पुराने बोतल होते हैं उसको हम देखिए कट करके और ये जो ऊपर का पार्ट होता है देखिए इस तरह का, मैं एक दो बोतल का कट करके रख लेती हूँ और इस तरह के जो पैकेट होते हैं उसमें मैं डालने के लिए इसको यूज़ में लेती हूँ। तो देखिए हमें किस तरह से इसको डालना है।
पैकेट का जो कोना फटा हुआ है इसमें हम देखिए इस बोतल के पार्ट को डाल देंगे, देखिए इस तरह से। और डालने के बाद जो ये एक्स्ट्रा होगा पैकेट, इसको देखिए हमें अच्छे से इसको फिक्स कर देना है। करने के बाद आप चाहे तो कोई डोरी से इसको बांध लीजिएगा या फिर आप टेप से भी इसको अच्छे से चिपका लीजिएगा। और अब हम देखिए अच्छे से इसको यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपको ये टिप्स पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर कीजिएगा। तो अगले टिप को देख लेते हैं। और अगले टिप हमारी देखिए, तो देखिए झाड़ू को लेके होगी। और झाड़ू क्या है, जब पुराना होने लगे तो जब ये पीछे की ये पाइप है वो तीरने लगती है और हमारे हाथ में ये लगती रहती है। तो इसको हम कैसे अच्छे से फिक्स करेंगे ताकि हमारे हाथ में ना लगे। तो देखिए हमें क्या करना है, हमें लेना है एक फॉइल पेपर। कोई भी पुराना फॉइल पेपर ले सकते हो। मेरे पास देखिए इस तरह का एक डंडा ख़राब निकला है तो मैं इसको यूज़ करती हूँ। तो देखिए इसका हम बनाएंगे कैप। तो पीछे का एक आपने देखा होगा कि जब हम नई झाड़ू लेके आते हैं तो प्लास्टिक का एक केप लगा होता है और वो निकल के खो जाता है। तो देखिए वही हम केप बनाएंगे इस फॉइल पेपर से, देखिए इस तरह से। और फिर हमारे हाथ में बिल्कुल भी नहीं लगेगी। और देखिए अब ये केप बन के तैयार है और अब आप देखिए इसको यूज़ कर सकते हो, बिल्कुल भी हमारे हाथ में नहीं लगने वाली है। और एक देखिए मैं आपको अगर ये निकल के गिर भी जाए तो आपको क्या करना है कि इसमें लगा देना है कोई भी पुराना सॉक्स। तो देखिए इस तरह का कोई भी एक मोजा होता है तो वो हम इसमें लगा देंगे। लगाने के बाद इस तरह से आप फोल्ड कर दीजिए और करने के बाद आपको क्या करना है, धागे से इसको अच्छे से बांध लेना है ताकि ये क्या है खुले ना। तो देखिए मैंने ये लगा लिया है और अब हम देखिए अच्छे से इसको यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल भी हमारे हाथ में लगने वाली नहीं है जब भी हम झाड़ू निकालेंगे तो, है ना। ये बहुत ही यूज़फुल तरीका। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।